सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल व्हाइसर पर। तो आज हम लोग देखने के लिए जा रहे हैं क्लास 10th geography का चैप्टर नंबर है हमारा तीन, में भी तीन है, तीन है, हाँ जी तीन है। तो चैप्टर नंबर तीन है हमारे पास और इस चैप्टर में हम देखने वाले हैं वन एवं वन्य प्राणी संसाधन के बारे में। तो मेनली इस चैप्टर के नाम से ही हमको पता चल जाता है कि इस चैप्टर में हमको पढ़ना क्या है। जाहिर सी बात है वन के बारे में पढ़ना है। वन मतलब जंगल, पेड़ पौधा, वृक्ष जो होता है उसके बारे में पढ़ना है, उसका क्या महत्व हो, होता है इसके बारे में हमको जानना है। जंगल का क्या महत्व है, किस तरह से जंगल को हम आज के डेट में, आज के दिनों में बहुत सारे लोग किस तरह से जंगलों का दुरुपयोग कर रहे हैं, जंगलों का किस प्रकार से नाश हो रहा है और वन के नाश होने से हमारे जीवन पर क्या-क्या प्रभाव पड़ता है, इन सारी बातों का चर्चा इस चैप्टर में हम करने वाले हैं। साथ ही वनों के प्रकार कितने होते, कितने प्रकार के वन पाए जाते हैं और किस किस आधार पर वनों का वर्गीकरण किया गया है, ये भी हमको इस अध्याय में पढ़ना है। तो सबसे पहले तो हम जान लेना है कि हमको वन होता क्या है। ये ऐसा नहीं है कि बताने की जरूरत है वन क्या होता है। वन मतलब क्या होता है, अगर किसी बड़े से भूभाग पर या किसी बड़े से क्षेत्र पर बहुत सारे पेड़ पौधा लगा हुआ है तो वो वन कहलाता है। क्या कहलाएगा? वन कहलाएगा। छोटे से भूभाग को वन नहीं बोल सकते, बोल तो सकते हैं लेकिन छोटा सा भूभाग मतलब वन क्या कहलाएगा? जो छोटा सा भूभाग पर जो भी वन होता है ना, वो वो अवर्गीकृत वन होता है, मतलब वो गिनती के दायरे से बाहर होता है। जो, जो एक बड़े भूभाग पर वन होता है, बड़े से क्षेत्र पर वन होता है, मान लो कि 20 किलोमीटर के दायरे में या 50 किलोमीटर के दायरे में एक क्षेत्र है जिसमें बहुत सारा पेड़ पौधा लगा हुआ है, तो वो क्या कहला जाएगा? वो वन कहला, कहला जाएगा। ठीक है। और वन जो है मेनली दो प्रकार का होता है, एक तो प्राकृतिक वन होता है और दूसरा होता है हमारा मानव निर्मित वन। <clears throat> तो वन कितने प्रकार का होगा? वन दो प्रकार का होगा, एक होगा प्राकृतिक वन, दूसरा होगा मानव निर्मित वन। यहाँ देखो प्राकृतिक वन क्या होता है, ऐसा वन क्षेत्र, ऐसा वन क्षेत्र या ऐसा कोई क्षेत्र है जहां पर अपने आप पेड़ पौधा उग रहा है और जंगल का निर्माण अपने आप हो जा रहा है, तो ऐसे क्षेत्र को हम लोग क्या बोलेंगे? ऐसे क्षेत्र को हम लोग बोलेंगे प्राकृतिक वन क्षेत्र बोलेंगे। क्या बोलेंगे? प्राकृतिक वन क्षेत्र, क्योंकि वो अपने आप उग रहा है ना। अपने आप उगना मतलब प्राकृतिक रूप से जो है वन का निर्माण हो रहा है, तो ऐसे क्षेत्र को हम लोग प्राकृतिक वन क्षेत्र बोलेंगे। तो पहला तो हो गया हमारा प्राकृतिक वन क्षेत्र। दूसरा क्या होता है? मानव निर्मित क्षेत्र या वानिकी। क्या होता है? मानव निर्मित क्षेत्र या यानी कि वानिकी, इसको भी देख लेना। वैसा वन जो मानव के द्वारा निर्मित किए जाते हैं, मतलब मानव ऐसा नहीं है पेड़ पौधा का निर्माण कर लेगा, मानव निर्माण नहीं कर सकता है ना पेड़ पौधा का। मानव पेड़ पौधों को क्या कर सकता है? लगा सकता है। तो जब मानव पेड़ पौधा को लगाता है और एक जंगल बन जाता है, उसको हम लोग वानिकी कहते हैं। हम भी करते हैं अपने उपयोग के लिए, जाहिर सी बात है हम दूसरे के उपयोग के लिए नहीं करते, हम उन्हीं वनों का, उन, उन्हीं वन को लगाते हैं जो हमारे लिए फायदा है, जो हमको फायदा दे करके जाए, मतलब क्या शॉर्ट टर्म में फायदा दे के जाए, ऐसे वन का उपयोग हम लोग ऐसे वनों को लगाते हैं, ठीक है। लेकिन ऐसे वन कभी नहीं लगाना चाहेंगे जो लॉन्ग टर्म में फायदा हो। इसलिए यह समझना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है हमारे लिए कि वन क्यों जरूरी है, वन के क्या-क्या फायदे हैं और वन का संरक्षण क्यों हो, वन का नाश किस किस प्रकार से हो रहा है। तो ये आगे चैप्टर में हम ये सब बातें जानने वाले हैं, है ना। अभी तो खैर वन के बारे में। तो वानिकी क्या होता है? वान, मानव जब वन को लगाता है तो वो वानिकी कहलाता है, जब अपने आप पेड़ पौधा उग जाता है तो वो प्राकृतिक वन कहलाता है। समझ में आ गया जी। जैव मंडल में, अब जैव मंडल क्या है? ये पूरा का पूरा जो पृथ्वी बना हुआ है ना, जो जिसमें सारे जीवधारी रहते हैं, है ना, पेड़ पौधे सजीव सब रहता है ना, वो क्या कहलाता है? जैव मंडल कहलाता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है हमारे पास, अब हमारे पास प्रश्न ये है यहाँ पर कि क्या जैव मंडल में वनों की जरूरत है, होना चाहिए, और होना चाहिए तो कितने अमाउंट में होना चाहिए, कितना होना चाहिए। देखो, एक संतुलित मात्रा में हमारे जैव मंडल में ना वन का होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। नहीं होगा तो तरह तरह की समस्याएं उत्पन्न होना शुरू हो जाएगा। क्या क्या समस्या उत्पन्न हो सकती है, दो तीन के बारे में बात कर ले, फिर आगे जब चैप्टर में आएगा वहां पर जब वन का विनाश किस प्रकार से हो रहा है, वन का संरक्षण कैसे कर सकते हैं, वहां पर हम इसका चर्चा जो है ना विशेष रूप से करेंगे। अभी वन नहीं होगा तो क्या होगा? देखो, वन नहीं होने की स्थिति में सबसे पहला जो सबसे मेजर इफेक्ट होता है, सबसे बड़ा इफेक्ट, सबसे बड़ा प्रभाव जो होता है ना, हमारा पर्यावरण में संतुलन किसका बिगड़ जाएगा? ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन बिगड़ जाएगा। अब ऑक्सीजन वही गैस है जिसके सहारे हम लोग क्या करते हैं, सांस लेते हैं। अगर ऑक्सीजन नहीं तो पृथ्वी पर हम जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। तो इस, इस हिसाब से देखें। और दूसरी बात है, ऑक्सीजन कमेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगा, और कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगा तो गर्मी बढ़ेगा, ठीक है। गर्मी बढ़ने से बहुत सारी समस्या उत्पन्न होगी, ध्रुवों का बर्फ पिघल, पिघलने लगेगा, जल स्तर बढ़ने लगेगा। ये सब खैर बाद में हम बात करने वाले हैं इसके बारे में, बहुत डिटेल में तो नहीं, लेकिन टेंथ में जितना जरूरी है उतना तो हमको बात करना है, ठीक है। तो हमको ये बात समझ में क्या आता है कि जैव मंडल में यानी पृथ्वी के ऊपर जहां पर जीवधारी रहते हैं वहां पर वन का होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। वन के बहुत सारे उपयोग भी होते हैं अलग-अलग क्षेत्रों में, तो वन को हम जो है ना नाश नहीं कर सकते, वन को बचा करके रखना होगा। जैसे हमने वाटर यानी पानी वाला चैप्टर में पढ़े थे ना कि पानी को बचाना है, क्यों बचाना है, किस किस प्रकार से बचाना है, सेम बात है यहाँ भी पढ़ना है। यहाँ पर वन के बारे में पढ़ना है, वन कितने प्रकार का होता है, वहां पर पढ़े थे पानी कितने प्रकार का होता है, क्या क्या सोर्स होते हैं पानी का। यहाँ पर ना वन कितने प्रकार का होता है, कितने प्रकार वन विभाजित हो किया गया है वनों को, वन के लाभ क्या है, वन को संरक्षण कैसे कर सकते हैं, ये सारी बातें किन किन क्षेत्रों में कितना कितना वन है, ये सारी बातें इस चैप्टर में हमको करना है, ठीक है। तो ये हमको यहाँ से समझ में आ जाता है।
आगे देखेंगे वन विस्तार। अब वन विस्तार में मेनली हम देखने वाले क्या है, वन विस्तार में देखने वाले हैं कि किन किन देशों में कितना कितना प्रतिशत कुल भौगोलिक क्षेत्रफल। कुल भौगोलिक क्षेत्रफल क्या होता है कि किसी देश का कुल क्षेत्रफल कितना है और उसके उस क्षेत्रफल के कुल कितने भाग पर वन है। ठीक है, मान लो कि अगर हम यहाँ से नहीं समझे ना तो अभी समझा देते हैं, आ जाओ पेन आ जाओ। चलो मान लो कि हमारे पास जो है ना, मान लो ऐसा वही, चलो मान लो कि ये एक छोटा सा देश है, इसका मान लो कि 100 वर्ग किलोमीटर, हम वर्ग किलोमीटर हेक्टेयर नहीं ले रहे, या 100 हेक्टेयर का इसका क्षेत्रफल है, कितना, 100 हेक्टेयर का इसका क्षेत्रफल है। अब इसके 30% भाग पर वन है, कितना, 30% भाग पर वन है, मतलब क्या होगा कि इसके 30 हेक्टेयर पर वन है, कितने पर, 30 हेक्टेयर पर वन है। तो वन विस्तार में हम यही देखने वाले किस किस देश के पास कितना कितना वन है और भारत की स्थिति क्या है, वो तो पहले ही लिखा आ रहा है यहाँ पर देखो। वन विस्तार के नजरिए से भारत दसवां देश है, यानी कि विश्व में कुल लगभग लगभग 200 देश है, उसमें वन विस्तार की दृष्टि से बात करेंगे तो भारत दसवां देश है, जो कि अच्छी खासी स्थिति है वन विस्तार के हिसाब से हमारी। लेकिन फिर भी समस्या अभी भी है भारत के अंदर, ऐसा नहीं दसवां देश है तो एकदम बिल्कुल सब कुछ ठीक है, बहुत संतुष्ट है कि हमारे पास बहुत वन है। देखो वन हमारे पास तो है लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। हमसे पहले 10 देश और है जहाँ पर वन की स्थिति अच्छी है। कितना वन है भारत के पास? अड़सठ करोड़ हेक्टेयर भूमि पर भारत में वन का विस्तार है। कितना? अड़सठ करोड़ हेक्टेयर भूमि। चलो जी नेक्स्ट देखेंगे, आ जाओ। रूस में 809 करोड़ हेक्टेयर वन क्षेत्र है, भारत में केवल अड़सठ है और रूस में देखेंगे 809 करोड़ हेक्टेयर वन क्षेत्र है, इतना ज़्यादा है, भारत से बहुत ज़्यादा है। और ये विश्व में सबसे प्रथम है, यानी विश्व में सबसे ज़्यादा वन किसके पास है? रूस के पास है। 809 करोड़ हेक्टेयर क्षेत्र पर वन का विस्तार रूस के पास है, जबकि भारत के पास मात्र अड़सठ करोड़ हेक्टेयर। समझ सकते हो ना दसवां देश क्यों है, ठीक है। तो इसको बढ़ा भी सकते हैं और बढ़ाना भी चाहिए। कुछ और देशों के बारे में देखेंगे, ब्राजील में 478 करोड़ हेक्टेयर है, कनाडा में 300 करोड़ हेक्टेयर, संयुक्त राज्य अमेरिका में 303 करोड़ हेक्टेयर, चीन में एक सौ संतानवे किलो हेक्टेयर, ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया में एक सौ चौहत्तर करोड़ हेक्टेयर और कांगो में एक सौ चौंतीस करोड़ हेक्टेयर, इंडोनेशिया में अठासी करोड़ हेक्टेयर और पेरू में उनहत्तर करोड़ हेक्टेयर वन क्षेत्र है। इसको याद रख लें, ऑब्जेक्टिव में बार बार पूछता है। अगर किसी एक देश का पूछ दिया ना ऑब्जेक्टिव में कि चीन में कितना हेक्टेयर भूमि पर वन है, तो हमको बताना पड़ेगा ना वहाँ 197। इसके अलावा पेरू में कितना है 69 हेक्टेयर। तो ये सब हमको याद रखना पड़ेगा, ऑब्जेक्टिव के लिहाज से बहुत ज़्यादा जरूरी है। या अगर ये भी पूछे वन का वितरण बताओ, तो ये हमको सारे सभी देशों में, अलग-अलग देशों में वन का वितरण बताना है, तो ये सारा हमको लिखना पड़ेगा, तो ये याद रखना है, ठीक है।
एफएओ जो कि एक संस्था है जो वन विस्तार पर ध्यान रखती है, के अनुसार वर्ष 1948 में विश्व में चार अरब हेक्टेयर वन क्षेत्र था। कितना? देखो, चार अरब हेक्टेयर वन क्षेत्र था कितना? 1948 में, जो उन्नीस में घटकर तीन दशमलव आठ हेक्टेयर वन हो गया। कहने का मतलब क्या है कि 1948 की बात करेंगे ना 1948 में, तो विश्व में कुल मिलाकर चार अरब हेक्टेयर अरब हेक्टेयर था। लेकिन वहीं पर बात करेंगे हम 1990 तो उन्नीस की बात करेंगे तो ये घट यहाँ से 20 हेक्टेयर दो या कितना बोल रहा है, हाँ 20 हेक्टेयर वन जो है यहाँ से कम हो जाता है, तीन दशमलव आठ हेक्टेयर हो गया, मतलब 20 हेक्टेयर वन जो वन की जो है यहाँ पर कमी हो जाती है। अलग अलग कारण होते हैं वन की कमी होने के। जो इस, इसी चैप्टर में जब आगे जाएंगे ना तो वहां पर हम बात करेंगे कि वन की कमी क्यों हो रही है और भारत में वन की स्थिति क्या है, इसके बारे में भी हमको बात करना है। अब आ जाओ आगे उन्नीस सौ नब्बे को आते आते तो नाइनटीन नाइनटीन के आते आते तो और कम गया, तीन दशमलव चार अरब हेक्टेयर हो गया, बीस और कर, कम गया, बीस ना चालीस कम गया हमारा यहाँ, ठीक है, चालीस बीस साठ, तो तीन दशमलव चार अरब हेक्टेयर हो गया। कहने का मतलब है 1948 से लेकर 1990 के बीच में देखेंगे तो हमारे पास जो है ना साठ अरब हेक्टेयर पूरे विश्व में वन की कमी हो रही है। और वन की कमी क्यों हो रही है तो इसके बारे में हम बात करने वाले अगला, आराम से रहो, बात करेंगे। 2005 के अनुसार कुल वन क्षेत्र तीन दशमलव नौ पाँच दो अरब हेक्टेयर हो गया। अच्छा 2000 अब फिर वन वन बढ़ा भी है। 2005 के अनुसार देखेंगे न्यू आंकड़ा, नई आंकड़ा, तो वन हमारा कितना हो गया है ये देखो यहाँ से तीन दशमलव नौ पाँच दो, तो अच्छा खासा बढ़ गया। मतलब क्या है कि 1948 में देखेंगे तो चार अरब हेक्टेयर था, फिर 1963 में जाएंगे तो 20 हेक्टेयर कमा और कितना हो गया तीन दशमलव आठ हेक्टेयर। फिर 1990 में जाएंगे उन्नीस सौ नब्बे में तो वहां पर वन का कितना हो गया, वन वहां पर हो गया हमारा nine three hundred four hectare, तीन दशमलव चार करोड़ हेक्टेयर, अरब अरब हेक्टेयर, ठीक है। और फिर यहाँ से 2005 में बढ़ जाता है तीन दशमलव, लगभग जो हमारा 1963 में जो आंकड़ा था वो लगभग लगभग 2005 में आ जाता है, यानी कि वन क्षेत्र बढ़ा भी है। अब ये क्या बताता है कि लोगों के पास जो है ना वनों को लेकर जागरूकता है कि वन हमारे लिए क्यों जरूरी है, क्यों बचाना है, इसलिए पहले वन घटता है, लेकिन <clears throat> सरकारों के प्रयास से, अलग-अलग देशों के जो का जो गवर्नमेंट है उसके प्रयास से कहीं ना कहीं उनको लगा कि भाई वन को बचाना चाहिए, इसके लिए काम करना चाहिए, तो उन्होंने वन के बारे में सोचा और वन संरक्षण की तरफ काम किया। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में।